Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, अगर आप एक पेरेंट हैं तो आपको अपने बच्चे की टीदिंग यानी कि दांत निकलने से जुड़ी सारी सही जानकारी आपके पास होना काफ़ी ज़रूरी है। देखिए, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके 20 दांत ऑलरेडी होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जब बच्चा पैदा होता है तब तो उसके कोई भी दांत नहीं होते। एक्चुअली वो जो दांत होते हैं वो बच्चे के गम्स यानी मसूड़ों के अंदर होते हैं और जब बच्चा जो है तीन महीने का होता है या फिर यूजुअली जो है चार से सात महीने के आसपास बच्चे के दांत जो है एक एक दो दो निकलना जो है शुरू होते हैं और ढाई से तीन साल की उम्र तक जो पूरे बीस दांत हैं वो धीरे धीरे करके निकल जाते हैं। तो ये जो PROCESS होता है इसको हम टीदिंग यानी दांत निकलना कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जब बच्चे की टीदिंग होती है तो देखिए आपने देखा होगा कि बच्चे थोड़े अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, उनको कुछ अनईजीनेस रहती है, कभी कभी पेन वगैरह रहता है। तो देखिए, जब बच्चे के दांत निकलने शुरू होते हैं और जब तक वो बीस दांत निकलते हैं उनको ये प्रॉब्लम जो है बार बार होती है। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि टीदिंग के क्या सिम्टम्स होते हैं, क्या ऐसे लक्षण हैं जिन्हें देख के आप पता लगा सकते हैं कि बेबी की टीदिंग स्टार्ट हो गई है। तो देखिए, पहले सिम्टम जो होता है वो ये होता है कि जो बच्चे के गम्स यानी मसूड़े हैं उस जगह पर आपको एक सिस्ट जैसा यानी कि एक उभार जैसा दिखाई देगा जो कि ब्लू या फिर ग्रे कलर का हो सकता है। और जैसे ही बच्चे का दांत आ जाएगा तो वो जो चीज़ है वो चली जाएगी और अब बेबी का दांत ऊपर दिखने लग जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब बच्चे को टीदिंग होती है तो बच्चा जो है फंसी हो जाता है, यानी कि थोड़ा चिड़चिड़ा हो जाता है, खाना पीना भी उसका ठीक से नहीं होता है। उस टाइम पर बच्चे जो हैं जो हार्ड चीज़ें होते हैं वो खाना प्रेफर नहीं करते हैं और जितना आप प्यूरी फॉर्म में या फिर कोई सॉफ्ट चीज़ें उसको खिलाएंगे तो बेबी उसको खा लेता है। इसके अलावा आप बेबी के स्लीप पैटर्न में भी एक चेंज देखेंगे। यूजुअली आपका बेबी जिस टाइम पर सोता था या जागता था वो चीज़ जो है आप उसमें देखोगे कि चेंज आ रहा है। और इसके अलावा फ्रेंड्स, एक और जो सिम्टम होता है टीदिंग का वो होता है बेबी का लार टपकाना यानी कि ड्रूलिंग। तो देखिए, कई बार आपने देखा होगा कि बच्चे पहले लार नहीं टपकाते थे, अचानक से आपका बेबी जो है उसके मुंह से लार टपकने लग गई है, उसे ड्रूलिंग वाली प्रॉब्लम हो रही है। तो ये एक टीदिंग का सिम्टम है। इसके अलावा जब टीदिंग का टाइम होता है तो देखिए बच्चे को गम में जो पेन और इरिटेशन होती है तो उसकी वजह से आप देखोगे कि बच्चा जो है हर चीज़ को मुंह में देख के कुछ ना कुछ चबाने की कोशिश करता है। तो ये भी एक चीज़ है जिसे देखकर आप पता लगा सकते हो कि बेबी में टीदिंग स्टार्ट हो गई है। फ्रेंड्स, ये तो सारे सिम्टम्स थे बेबी के टीदिंग के। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ ऐसे सिम्टम होते हैं जो कि टीदिंग के नहीं होते हैं पर लोगों को ऐसा लगता है कि वो टीदिंग के सिम्टम हैं। वो होता है फीवर और डायरिया। देखिए, अगर बच्चे को बुखार है और या फिर लूज़ मोशन वगैरह हो रहे हैं तो ये बिल्कुल भी टीदिंग के सिम्टम नहीं होते हैं। कई घर में जो बड़े होते हैं या फिर कुछ पेरेंट्स भी ऐसा सोचते हैं कि ये टीदिंग की वजह से हो रहा है, पर आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। अगर आपके बेबी को टीदिंग भी हो रही है और साथ साथ ये प्रॉब्लम भी हो रही है तो आपको बिना किसी देरी के आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से तरीके होते हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने बेबी की टीदिंग के PROCESS को जो है आरामदायक बना सकते हैं। तो देखिए, पहली चीज़ जब आपके बेबी को टीदिंग हो तो आप क्या कर सकते हैं कि बेबी के गम्स पे देखिए उनको पेन और इरिटेशन होती है, तो इसके लिए आप उनके गम्स पे हल्के हल्के मसाज कर सकते हैं। तो इसके लिए जो मैं सजेस्ट करूँगी देखिए वो है लव लैब का ये फिंगर ब्रश। ये जो है बहुत ही सिंपल है, इसको आपको अपने ऐसे फिंगर में डालना है और आप बेबी के जो गम्स हैं उन पे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट इसके एजेस हैं, बेबी को हर्ट भी नहीं होगा और बहुत ही जेंटल रहता है गम्स में, तो बेबी के गम्स में जो है इससे आराम मिलेगा। अगर देखिए आपका बेबी जो है गम्स पे मसाज नहीं करने देता है, वो अनकंफर्टेबल है या फिर आपको बिल्कुल अलाउ नहीं करता, टच नहीं करने दे रहा है उस टाइम पे, तो आप उस टाइम पे जो है बेबी के लिए पैसिफायर या फिर टीदर भी यूज़ कर सकते हैं। तो पैसिफायर से क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल मैं लव लैब का आपको पैसिफायर और टीदर ये दिखा देती हूँ। ये पैसिफायर से क्या होता है, मान लीजिए बच्चा बहुत फंसी हो रहा है, वो सोना नहीं चाह रहा, बहुत परेशान हो रहा है, तो उस टाइम पे आप पैसिफायर देते हैं तो बच्चे को एक रिलीफ मिलता है, वो आराम से सो पाता है। और टीदर देखिए कई बार क्या होता है कि बच्चे को कुछ चबाने का मन करता है, जैसे मैंने आपको बताया टीदिंग के PROCESS में उनको कुछ इरिटेशन हो रही होती है गम्स में, तो उस टाइम पर आप बेबी के लिए टीदर भी यूज़ कर सकते हो, तो वो आराम से इसको पकड़ के और उसको चबाते रहते हैं और बच्चे के गम्स में काफ़ी उसको आराम मिलता है। आप टीदर को क्या कर सकते हैं, आप थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो फ्रिज में मतलब फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में आप रखिए थोड़े टाइम के लिए, थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो आप बेबी को देंगे तो जब बच्चा उसको चबाता है तो बच्चे के गम्स में काफ़ी आराम मिलता है क्योंकि थोड़ा ठंडा होता है। पर आप ध्यान रखें कि उसको फ्रीजर में नहीं रखना है, वरना बेबी को फ्रॉस्ट बाइट की प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने बताया कि पैसिफायर और टीदर जो है वो टीदिंग के PROCESS को ईजी बना सकते हैं। तो देखिए लव लैब में काफ़ी वैरायटी है पैसिफायर और टीदर की, मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये है देखिए सनशाइन सिलिकॉन टीदर, ये काफ़ी क्यूट भी लगते हैं दिखने में और थ्री मंथ प्लस वाले बेबीज़ की एज के लिए है। इसको बेबी आराम से जैसे होल्ड करके और जो है उनको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो है देखिए सिलिकॉन बेल टीदर है, ये भी काफ़ी अच्छा है, ये सिक्स मंथ प्लस के लिए है लव लैब का। ये सारे प्रोडक्ट जो है इनका कलर काफ़ी अच्छा है जो कि बच्चों को काफ़ी अट्रैक्ट करता है और एजेस के एज के अकॉर्डिंग भी है, जैसे थ्री मंथ प्लस का बेबी है तो ये वाला है, ये टीदिंग गम्स के लिए काफ़ी रिलीफ देता है, बच्चे इसको ईजिली होल्ड करके इसको इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा ये है देखिए कैरेट और मशरूम वाला, ये भी काफ़ी क्यूट लगता है, तो ये बेबी जो है इसको देख के मतलब काफ़ी अट्रैक्ट भी होंगे और उसको यूज़ भी करेंगे। एक ये है silicone teether, gentle relief for teething gums, ये भी है। और इसके अलावा एक यम बॉल टीदर है, ये भी काफ़ी क्यूट है और थोड़ा सा इसमें अच्छा सा साउंड भी आता है। और है ये अलग-अलग कलर्स में और बेबी की एज के अकॉर्डिंग जो है अवेलेबल है लव लैब।
फ्रेंड्स, ये जो सारे टीदर, पैसिफायर और जो ब्रश है, देखिए एक तो ये नॉन टॉक्सिक मटेरियल के बने हुए हैं, फूड ग्रेड सिलिकॉन के बने हुए हैं। इसके अलावा ये बीपीए फ्री और लेटेक्स फ्री हैं। ये काफ़ी कलरफुल जो इसकी रेंज है तो ये बेबी को अट्रैक्ट भी करता है, जैसे मैंने बताया। इसके अलावा इसको आप डिश वॉशर में भी वॉश कर सकते हैं, आप स्टरलाइज़ करना चाहें तो इसको स्टरलाइज़ भी कर सकते हैं। ये जो टीदर और पैसिफायर है, इनको होल्ड करना भी बेबी के लिए आसान रहता है और बेबी को काफ़ी सूदिंग लगता है जब ये प्रोडक्ट जो है यूज़ करते हैं, टीदर या पैसिफायर हो, तो उनके टीदिंग के PROCESS को ये काफ़ी आरामदायक बना देते हैं। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि बेबी का टीदिंग PROCESS क्या है, उसके क्या सिम्टम होते हैं और किस तरीके से आप बेबी के टीदिंग के PROCESS को ईजी बना सकते हैं, आरामदायक बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो प्रोडक्ट है अगर आप इनको ख़रीदना चाहते हैं या फिर देखना चाहते हैं तो आप लव लैब या फिर अमेज़ॉन पर जाकर जो है देख सकते हैं और आपके लिए मैं इन दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आगे भी मैं ऐसे videos लाने वाली हूँ जिसमें मैं बेबी प्रोडक्ट जैसे कि ब्रश, टूथपेस्ट और बहुत सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बताने वाली हूँ और मदर रिलेटेड प्रोडक्ट्स पर भी बात करूँगी। तो हमारे videos पसंद आ रहे हों तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कोई भी आपको क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं।
आप जुड़े रहिए।
Thank you.